दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं LIC के ब्रांड न्यू प्लान के बारे में जिसका नाम है Digital Property Investment. जी हां दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना, Digital Property Investment. दोस्तों ये प्लान बहुत तेजी से सेल हो रहा है और हर किसी को ये प्लान बहुत पसंद आ रहा है क्योंकि इस प्लान की शुरुआत हो जाती है मात्र पांच सौ रुपए से। क्या खास बात है इस प्लान के अंदर? इसके अंदर आपको एक रेंट मिलता है जो कि फिक्स्ड रेंट होता है, वो आपको उम्र भर मिलता रहेगा जब तक आपकी प्रॉपर्टी बनी रहेगी। और मजे की बात यह है कि आपकी जो प्रॉपर्टी की इन्वेस्टमेंट, जो रिटर्न आपको देगी, वो हर साल दो से तीन लाख रुपए अपने आप बढ़ती रहेगी और बहुत सारी चीजों में आपको छूट मिलने वाली है। और क्या-क्या डिस्काउंट इसके अंदर आपको मिल सकते हैं। दोस्तों वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, धीरे-धीरे समझिएगा, एक-एक चीज मैं आपको क्लियर करने वाला हूं साल दो हज़ार तेईस की बेस्ट Digital Property Investment के बारे में। दोस्तों मेरे पिताजी ने साल दो हज़ार में पैंतीस लाख का एक मकान खरीदा था जिसकी कीमत आज सत्तर लाख रुपए के आसपास की हो गई है। अब बोलने के लिए लोग बोलते हैं यार आपके मकान की कीमत तो बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, डबल से भी ज़्यादा हो गई, कुछ लोग तो अस्सी लाख का भी अनुमान लगाते हैं। बट हमारा मानना यह है कि जब हमने वो मकान खरीदा था तो उसके बाद हमने उसमें रजिस्ट्री कराई थी, उसकी रेनोवेशन की है और हर दो तीन साल में उसके अंदर कोई ना कोई खर्चे होते रहते हैं। जब हमने वाकई में उस मकान की वैल्यूएशन की तो पता चला लोन मिलाने के बाद में हमें वो ऑलरेडी पैंसठ लाख रुपए का पड़ चुका था। दोस्तों ये तो थी उस समय की बात। हम आज की डेट के बारे में बात करते हैं, डिजिटल प्रॉपर्टी को अभी रखते हैं यहाँ पर, अभी बात करते हैं फिजिकल प्रॉपर्टी के बारे में। जी हाँ दोस्तों, आज की डेट में अगर आपको प्रॉपर्टी में इन्वेस्टमेंट करनी है तो आपके पास वन टाइम पैसा होना चाहिए, यानी कि एक मुश्त पैसा जहां पर आप एक ही बार में प्रॉपर्टी खरीद सको। अब जो जगह आपको पसंद आई है वहां रेट क्या चल रहा है, कीमत क्या चल रही है, एक करोड़ का फ्लैट है, पचास लाख का है, तीस लाख का, व्हाटएवर कुछ भी हो सकता है। अब कुछ लोगों के मन में यह सवाल आ रहा है कि यार हमारे पास तो इतना पैसा नहीं कि हम एक ही बार में दे सकते हैं। तो जो लोग प्रॉपर्टी में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं वो लोग क्या करते हैं कि दस से बीस परसेंट पैसा अपनी जेब से भरते हैं, बाकी वो लोन करा लेते हैं। ऐसा ही होता है ना। तो दस से बीस परसेंट पैसा, मान लीजिए किसी फ्लैट की कीमत पचास लाख रुपए की है तो आपने वहां दस लाख रुपए भी जमा कर दिए, अब बचे चालीस लाख रुपए। अब चालीस लाख रुपए आप कहां से लाएंगे, बताइए कहां से लाएंगे? आपको उसमें लेना पड़ता है लोन। अब चालीस लाख का जब आप लोन लेंगे तो बीस साल के टेन्योर के हिसाब से वो पड़ जाता है आपको पिचासी लाख रुपए का। यानी कि जब आप ये प्रॉपर्टी ले रहे हैं तो आपके मकान की कीमत पचास लाख नहीं हुई है, आपके मकान की कीमत है अट्ठासी लाख से लेके पिचासी लाख तक का पड़ जाएगा। कल को ये मत कहिएगा मेरे जो मकान की कीमत थी मैंने पचास लाख का खरीदा था, नहीं, आपने वो मकान अट्ठासी पिचासी लाख रुपए का ही खरीदा था, आपको यकीन नहीं आता। चलिए मेरी लैपटॉप की स्क्रीन पे चलिए, वहां पर आपको शो करता हूँ।
चलिए दोस्तों यहाँ पर हम समझते हैं, यहाँ पर 40 लाख का हमने लोन लेना है, राइट। यहाँ पर हमने 40 लाख का अपने फ्लैट के लिए लोन लेना है, राइट। इसका जो रेट ऑफ इंटरेस्ट आज की डेट में हम लेके चलेंगे वो तकरीबन हो जाता है 9% के आसपास का, ठीक है। ये चीज़ तो क्लियर हो गई आपको। मैं नीचे दिखा देता हूँ, यहाँ पर 9% का रेट ऑफ इंटरेस्ट यहाँ पर है, 9% का, 20 साल का हमारा टेन्योर होगा। तो दोस्तों यहाँ पर हम जो पैसे जमा कर रहे हैं वो 40 लाख रुपए के आसपास हमने जमा करने हैं, जो कि हमारा प्रिंसिपल अमाउंट है। बट जो उसका इंटरेस्ट लग रहा है इन 20 सालों के अंदर वो खुद ही 46 लाख रुपए के आसपास हो जाता है, यानी कि टोटल 86 लाख रुपीज़ के अंदर हमें जमा करने पड़ेंगे। आउट ऑफ the box एक चीज़ बता देता हूँ आपको, यहाँ पर अगर आप अपना टेन्योर, यानी कि देखिए यहाँ पर आप पैंतीस हज़ार रुपये भर रहे हैं, अगर आप इसके टेन्योर को कम करते हैं तो यहाँ पर आप अपने पैंतीस हज़ार के ईएमआई की जगह चालीस हज़ार रुपये यानी पाँच हज़ार रुपये एक्स्ट्रा पे करेंगे तो यहाँ पर सीधे सीधे आपके बारह तेरह लाख रुपये कम हो जाते हैं। ये आउट ऑफ the box मैंने बात की थी, बट यहाँ पर आपने देखा ना किस तरीके से हम यहाँ पर पैंतीस हज़ार रुपये भर रहे हैं। ये चीज़ तो आपको क्लियर होगी ना। कोई भी आप प्रॉपर्टी आप खरीदते हैं, बोलते हैं कि मैंने चालीस लाख की खरीदी थी, मेरे को अस्सी लाख का पड़ गया, नब्बे लाख का बेच रहा हूँ। नहीं दोस्तों, वहाँ पर आपकी प्रॉपर्टी की कीमत ऑलरेडी छियासी लाख रुपये ऑलरेडी आप पैसा दे रहे हैं वहाँ पे। तो इस चीज़ को समझना बहुत ज़रूरी है। हम कोई भी इन्वेस्टमेंट करते हैं ना प्रॉपर्टी के अंदर, तो बड़े शौक से लोग बोलते हैं यार मैंने तो फ्लैट ले रखा, वहाँ ई एम आई पे कर रहा हूँ, मैंने इन्वेस्टमेंट कर रखी है। बट दोस्तों ये ऐसे काम नहीं करता। चलिए, तो मैं आपको बहुत सारी चीज़ें बताने वाला हूँ, वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा।
अब जब मकान हमें मिल जाता तो उसके बाद हमें करानी पड़ती है उसकी रजिस्ट्री, तो वहाँ पर भी खर्चा आता है। उसके बाद हम कराते हैं पूरे मकान को रेनोवेट। अब हमने इन्वेस्टमेंट किया तो हमें रेंट चाहिए, तो रेंट के लिए पहले हमें एजेंट को कॉल करना पड़ेगा, उसको कमीशन देनी पड़ेगी, फिर हमारा टेनेंट आएगा, टेनेंट हर महीने पैसा देगा नहीं देगा, लेट देगा, क्या देगा, कभी कभी नहीं देता है, बहुत खचपच होती है। उसके बाद कल को आप बोलेंगे प्रॉपर्टी सेल करनी होगी, अगर इन्वेस्टमेंट पर्पज से आपने खरीदी है सेल करोगे तो उसके बाद भी दोस्तों आपको फिर से डीलर ढूंढना पड़ेगा, डीलर ढूंढने के बाद में फिर से आपको अपनी प्रॉपर्टी के लिए कस्टमर्स को देखना पड़ेगा और ये सारी चीज़ें होती रहेंगी। तो दोस्तों ये सारी चीज़ें अगर आपको समझ में आती हैं प्रॉपर्टी इन्वेस्टमेंट को लेके, तो मैं आपके लिए लेकर आया हूँ आज Digital Property Investment. जी हाँ दोस्तों, LIC का ब्रांड न्यू प्लान है, इसके कॉन्सेप्ट को समझिएगा। यहाँ पर आपको रेंट तो मिलता ही मिलता है और एक बार में आपको पैसे भी जमा नहीं करने। एक बार में जब मैंने कहा पैसे जमा नहीं करने, उसका मतलब ये होगा कि कोई ब्याज नहीं देना पड़ेगा, जैसे कि आपको लोन पे देना पड़ रहा था। यहाँ ब्याज क्यों नहीं देना? क्योंकि आपको यहाँ पर लोन ही नहीं लेना है। अब लोन नहीं लेंगे तो इंटरेस्ट देने की जरूरत ही नहीं है। यहाँ पर आपको जो आप बैंक को 20 साल तो ईएमआई दे रहे थे, यहाँ पर 10 साल ही देनी है। उसके बाद आपका रेंट भी चालू हो जाएगा और आपके मकान की जो कीमत होगी वो हर साल डेढ़ दो लाख, डेढ़ दो लाख, तीन लाख हर साल अपने आप बढ़ती रहेगी। और सबसे मजे की बात तो यह है कि यहां पर आपका लाइफ इंश्योरेंस भी होता है, जिसकी पहले साल का आपका लाइफ इंश्योरेंस का जो अमाउंट होगा वो 50 लाख का रहेगा और हर साल एक एक दो दो लाख रुपए वो अपने आप बढ़ता रहेगा। तो इससे मजे की बात और क्या हो सकती है दोस्तों। दोस्तों यहां पर हम एग्जांपल लेंगे जो पैंतीस हजार रुपए मंथली आप ईएमआई अपने प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट करने वाले थे, फिजिकल प्रॉपर्टी में। यहां पर एग्जांपल लेंगे हम पच्चीस हजार रुपए मंथली का। दोस्तों एक चीज क्लियर कर दूं, यहां पर पांच सौ रुपए महीने से भी शुरुआत हो जाती है इस Digital Property Investment की। यहां पर हमने सिर्फ दोनों चीजों को कंपेयर करने के लिए एग्जाम्पल लिया पच्चीस हजार रुपए मंथली का, जो आप अपने फ्लैट की ईएमआई में इंटरेस्ट के साथ पे कर रहे थे। यहां पर आप इन्वेस्टमेंट करते हो पच्चीस हजार रुपए मंथली की और 10 से 15 साल के अंदर आपको साल के 3 लाख रुपए आपकी फिक्स गारंटेड आपका रेंट बोलिए, पेंशन बोलिए, इनकम बोलिए, ये चालू हो जाती है। और 15 साल में जब आपकी इन्वेस्टमेंट खत्म ही हो रही होगी तभी आपके मकान की जो कीमत होगी तकरीबन पैंसठ लाख रुपए के आसपास की हो जाएगी। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूं अगर 30 साल की उम्र में आपने यहां पर इन्वेस्टमेंट स्टार्ट की है तो 40 से लेकर 45 साल की उम्र में आपको साल के 3 लाख रुपए मिलने चालू हो जाते हैं और उस समय आपकी प्रॉपर्टी की जो कीमत होगी पैंसठ लाख की होगी, जबकि आपने इसके अंदर सिर्फ 40 लाख या 45 लाख रुपए ही भरे हैं।
और अगर मैं बात करूं आने वाले 10 साल बाद की, यानी कि जब आपकी उम्र 55 साल की हो जाएगी, तो आपने अभी तक 45 साल से लेके 55 साल तक हर साल 3 लाख रुपए तो ले लिए हैं, ये तो हो गए आपके 30 लाख रुपए। और 55 साल की उम्र में आपके जो मकान की कीमत है वो हो जाती है 85 लाख रुपए। ये तो हुआ 55 साल की उम्र तक का एग्जाम्पल। और अगर हम 65 साल तक की उम्र तक देखें तो आपने 45 साल से लेके 65 साल तक 60 लाख रुपए की रेंट की इनकम ले ली है। और इस समय आपके मकान की जो कीमत है वो हो चुकी है 1 करोड़ 30 लाख रुपए के आसपास की। और दोस्तों जब हमने शुरुआत की थी लाइफ इंश्योरेंस की, जो 50-40 लाख से स्टार्ट हो गया था, वो भी आज की डेट में 1 करोड़ 30 लाख 35 लाख के आसपास का पहुंच चुका है। और सबसे मजे की चीज तो दोस्तों ये है, यहाँ पर आपको कोई इंटरेस्ट पे नहीं करना है, एक बार में पैसे भी जमा नहीं करने और आपको फिक्स गारंटीड जो रेंट है वो मिलता रहेगा। जब चाहे विड्रॉ करा लीजिए, अपने प्रॉपर्टी का पैसा निकाल लीजिए, वरना रेंट तो आप खा ही रहे हैं ना। दोस्तों मेरे को लग रहा है शायद आपको ये चीजें समझ में नहीं आ रही है, मुझे लगता है मैं आपको कैलकुलेशन जब दिखाऊंगा तो आपको चीजें बेहतर समझ में आएंगी। कोई भी अगर डाउट है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। और सबसे मजे की बात बता दूं दोस्तों, ये इन्वेस्टमेंट आप अपने बच्चे के नाम पे भी ले सकते हैं। इससे बेहतरीन कॉन्सेप्ट मैंने आज तक नहीं देखा है। तो दोस्तों Digital Property Investment के बारे में पूरी कैलकुलेशन जरूर देखिएगा, चीजों को मिस मत कीजिएगा। चलिए तो स्टार्ट करते हैं।
दोस्तों यहाँ पर अभी हम कैलकुलेशन कर रहे हैं एक व्यक्ति जिसकी उम्र 30 साल की है। यहाँ पर इसके बाद जो कैलकुलेशन मैं दिखाऊंगा वो दिखाऊंगा कि बच्चे की जो कि 5 साल की उम्र का होगा, वहाँ भी आप देख सकते हैं किस तरीके से आप अपने बच्चे के नाम पर भी ये Digital Property Investment कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर हम सबसे पहले चेक करेंगे, यहाँ पर 30 साल की उम्र में हमने प्लान लिया है और यहाँ पर हमने पैसे जो जमा कर रहे हैं महीने के पच्चीस हज़ार रुपये के हिसाब से करने हैं, तो साल के लगभग 3 लाख रुपए के आसपास हो जाते हैं। यहाँ पर पहले ही साल से हमारा जो लाइफ कवर होगा वो 40 लाख का होगा नेचुरल डेथ के केस में, और एक्सीडेंटल केस की बात करूँ तो यहाँ पर 77 लाख रुपए का हमारा लाइफ का कवर होगा एक्सीडेंट की वजह से अगर कोई दुर्घटना हो जाती है तो। तो दोस्तों यहाँ पर हम सबसे पहले चेक करेंगे इस 30 साल से लेकर 44 साल तक हमने जो पैसे जमा किए हैं वो होते हैं तकरीबन 45 लाख रुपए के आसपास के। और जैसे ही हम पूरी पेमेंट कर देते हैं वहाँ से हमारा जो रेंट होता है साल का या महीने का बोलूँ पच्चीस हज़ार रुपये, साल का बोलूँ या 3 लाख रुपए, तो वो चालू हो जाता है। तो उस समय भी आप देख सकते हैं इस दौरान जो आपने थोड़े थोड़े करके पैसे दिए हैं तो आपके मकान की जो कीमत है वो 62 लाख रुपए के आसपास की हो गई है साल 45 साल की उम्र में। अब यहाँ से हम कैलकुलेशन स्टार्ट करते हैं। यहाँ से आपका जो रेंट चालू होता है बिना किसी एग्रीमेंट के, बिना झिकझिक के, टैक्स फ्री अमाउंट होगा, कोई टैक्स पे करने की ज़रूरत नहीं है, ये आपका डायरेक्ट अकाउंट में आ जाएगा, आपको बार बार परेशान होने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, टेनेंट ढूंढने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, रेंट आपके अकाउंट में आएगा। देखिए 45 साल से लेके अगर मैं 55 साल की बात करूं तो इस दौरान 10 सालों के अंदर आपकी जो प्रॉपर्टी की कीमत होगी 45 लाख से सीधा सीधा 80 लाख रुपए के आसपास की हो जाती है।
ठीक है। और इस दौरान इन 10 सालों में आपने तकरीबन 30 लाख रुपए का जो इनकम है, जो रेंट है, वो ऑलरेडी ले लिया है। यानी कि मैं बात करूं 80 लाख प्लस 30 लाख रुपए, तो ये हो जाते हैं 1 करोड़ 20 लाख रुपए के आसपास के। अगर आप यहाँ से विड्रॉ करना चाहते हो तो ये टोटल अमाउंट आपने ले लिया है, यहाँ से आप विड्रॉ कर सकते हो। अगर मैं बात करूं इस व्यक्ति की जिसकी उम्र 30 साल में इन्होंने प्लान लिया था, 45-44 साल तक पे किया था, अगर ये इस प्लान को यहाँ से 65 साल की उम्र में अपनी प्रॉपर्टी से पैसे निकालना चाहते हैं तो यहाँ पर उन्होंने 45 साल से लेके 65 साल तक 3-3 लाख रुपए हर साल लिए हैं, जो कि हो गए 60 लाख रुपए। और अभी भी
पैंसठ साल की उम्र में एक करोड़ बीस लाख रुपए और निकाल सकते हैं।
तो दोस्तों ये है ना कमाल की चीज। आप चाहो तो इस एग्रीमेंट को कंटिन्यू कर सकते हैं। ये तो मैंने एग्जांपल के तौर पे बताया। मान लीजिए कोई व्यक्ति अगर 70 साल की उम्र में विड्रॉ करना चाहता है तो यहां से भी वो 1 करोड़ 46 लाख रुपए विड्रॉ कर सकता है। और इस दौरान हर साल और हर महीने 25,000 और हर साल 3 लाख रुपए एवरेज वो लेते रहे हैं यहाँ से अभी तक, और इतना पैसा भी उनके पास ऑलरेडी जा चुका है और पैसे भी वो चाहे तो यहाँ से विड्रॉ कर सकते हैं। और दोस्तों इस प्लान की खास बात यह है, एक बार आपका रेंट चालू हो गया और आपको अर्जेंसी में बहुत पैसों की जरूरत है, यानी कि 10 से 15 लाख रुपए, तो आप यहां से पहले ही ले सकते हैं। इस दौरान सिर्फ ये होगा कि आने वाले कुछ समय के लिए आपकी जो पेंशन है वो रुक जाएगी, बट आपको एक ही बार में पूरा पैसा दे दिया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, एटलीस्ट कम से कम 25 लाख रुपए तक आप यहाँ से कभी भी विड्रॉ कर सकते हैं इन एडवांस। और दोस्तों एक और चीज़ मैं आपको बता दूं, अगर आप प्रॉपर्टी लेने गए हैं और आप पूरे पैसे जमा नहीं कर पाए हैं, आपने आधे ही करे हैं, तो आपकी प्रॉपर्टी कीमत आधे रेट से स्टार्ट होगी और आधी ही रेंट की और आधा ही रेंट आपको मिलता रहेगा। फॉर एग्जाम्पल 45 लाख का यहाँ पर मकान है, आपने यहाँ पर 22.5 लाख रुपए जमा किए हैं, 22.5 लाख के अकॉर्डिंग ही आपको रेंट दिया जाएगा, 3 लाख की जगह 1.5 लाख दिया जाएगा। और जिस तरीके से आप देख रहे हैं स्क्रीन पे, अगर मैं 55 साल की बात करूं, यहाँ पर 80 लाख रुपए आपके मकान की कीमत हो गई है, तो आपने तो 20 लाख रुपए जमा किए हैं, बट यहाँ पर फिर भी आपको तकरीबन 40 लाख रुपए ये मिल जाते हैं। इस दौरान आपने 15 लाख रुपए की पेंशन और ले ली है। दोस्तों यहाँ पर अगर इन्वेस्टर ने एक साल ही प्रीमियम पे किया है तो भी, अगर एक साल ही प्रीमियम पे किया है 3 लाख रुपए का, तो अगर उनके साथ कोई दुर्घटना होती है तो उनके परिवार को तकरीबन 40 लाख रुपए तुरंत दे दिए जाएंगे। अगर एक्सीडेंट की वजह से कोई दुर्घटना होगी तो 77 लाख रुपए तुरंत दे दिए जाएंगे। अगर फिर भी मैं एग्जाम्पल के तौर पे मान के चलता हूं कि पॉलिसी होल्डर ने 10 साल इस पॉलिसी को चला दिया है, तो इस दौरान उन्होंने 30 लाख रुपए यहाँ पर जमा कर दिए हैं। अगर उनके साथ कोई दुर्घटना होती है तब भी उनकी परिवार को 61 लाख रुपए दे दिए जाएंगे। दोस्तों ये डिजिटल प्रॉपर्टी का कॉन्सेप्ट जो है वो lic jeevan umang पॉलिसी से निकाला गया है, बहुत ही ब्यूटीफुली डिजाइन किया गया है। आपके अगर कोई भी डाउट होता है तो मुझे जरूर पूछिएगा। अब मैं बात करने वाला हूं प्रॉपर्टी इन्वेस्टमेंट फॉर किड्स, यानी कि 5 साल के बच्चे के लिए या 6 साल के बच्चे के लिए आप चाहो तो यहाँ डिजिटल प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट कर सकते हैं और आप देखेंगे यहाँ पर कितना अच्छा रिटर्न उनको मिलने वाला है। दोस्तों चलिए तो कैलकुलेशन स्टार्ट करते हैं।
दोस्तों यहाँ पर प्रॉपर्टी में इन्वेस्टमेंट जो करी गई है 5 साल के बच्चे की उम्र के हिसाब से करी गई है और 30 साल की उम्र पे होने पे उनको रेंट मिलना चालू हो जाएगा। तो यहाँ पर हमने जो कैलकुलेशन करी है वो पंद्रह हज़ार रुपये महीने के अकॉर्डिंग करी है, जिसमें कि आपको जो रेंट मिलना चालू होता है वो 3,64,000 रुपये के आसपास का होता है। मान लीजिए यहाँ पर आपने जो पैसे जमा करने 1,76,000 रुपये आपने यहाँ पर जमा करने होते हैं। ये पैसे 25 सालों के लिए जमा करने होते हैं। यहाँ पर जो रेंट मिलता है वो तकरीबन होता है 3,64,000 रुपये का, जो आपके बच्चे को हर साल दिया जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपकी प्रॉपर्टी की जो टोटल कीमत थी वो थी 43 लाख रुपीज़ की, और यहाँ पर बच्चे के पास ऑप्शन है, अगर वो चाहें तो यहाँ से प्रॉपर्टी विड्रॉ कर सकते हैं, 1 करोड़ 13 लाख रुपये यहाँ से विड्रॉ कर सकते हैं, बट जो कि वो नहीं करेंगे क्योंकि यहाँ पर बहुत अच्छा रेंट उनको मिलने वाला है। यहाँ पर आप किसी भी उम्र में देख सकते हैं, यहाँ पर कैश वैल्यू है, ये कैश वैल्यू वाला जो एरिया है ये आप कभी विड्रॉ कर सकते हैं और इस दौरान यहाँ पर कितनी पेंशन आपको दी जा रही है वो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। देखिए 30 साल की उम्र में बच्चे की पेंशन चालू हो गई है, राइट। अगर मैं बात करूँ 30 साल से लेकर 50 साल तक की, तो जो पेंशन है वो 3,64,000 रुपये के आसपास की है। तो इन 20 सालों में उन्हें तकरीबन 72 लाख रुपए की पेंशन मिल गई है 50 साल की उम्र में, और वो चाहें तो यहाँ से 50 साल की उम्र में 2 करोड़ 32 लाख रुपए और विड्रॉ कर सकते हैं। तो दोस्तों ये सुंदर गिफ्ट आप अपने बच्चे के लिए ज़रूर लेना चाहेंगे। अपने बच्चे के नाम पे ये प्रॉपर्टी इन्वेस्टमेंट प्लान ज़रूर लीजिएगा। डिजिटल प्रॉपर्टी का ज़बरदस्त कॉन्सेप्ट है। आप इसे अपनी बिटिया के नाम पे भी ले सकते हैं ताकि जब उसकी शादी हो जाए तो हर साल उसको कोई ना कोई इनकम होती रहे। चाहे तो एक समय के बाद अपनी किसी भी उम्र में पैसा विड्रॉ करके यहाँ से अच्छा खासा अमाउंट भी ले सकते हैं। I hope दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी हुई और आपके मन में कोई भी डाउट हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिएगा और वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा।